हवाई जहाज़ के बारे में सबसे आश्चर्यजनक तथ्य क्या हैं जो निन्यानवे प्रतिशत लोग नहीं जानते हैं? नंबर एक, हवाई जहाज़ के आविष्कार का श्रेय विल्बर और ओरविल राइट बंधुओं को जाता है। नंबर दो, हवाई जहाज़ को इस तरह डिज़ाइन किया जाता है कि इन पर आसमानी बिजली गिरने का भी असर नहीं होता। पूरी दुनिया में हर रोज़ करीब दो लाख हवाई जहाज़ उड़ान भरते हैं। नंबर तीन, पूरी दुनिया की सिर्फ पाँच फीसदी आबादी ही अब तक हवाई जहाज़ में सफ़र कर पाई है। नंबर चार, ज़्यादातर यात्रियों को शिकायत रहती है कि प्लेन में खाना बहुत गंदा रहता है, लेकिन इसमें जहाज़ की कोई गलती नहीं है। दरअसल ऊंचाई पर जाकर वातावरण बदल जाता है, वहाँ मीठी चीज़ें भी कम मीठी लगती हैं और नमकीन चीज़ें कड़वी जैसे लगने लगती हैं। हवाई जहाज़ में पायलट और सह पायलट को अलग-अलग तरह का खाना परोसा जाता है, क्योंकि अगर एक खाने से किसी एक पायलट की तबीयत खराब हो जाए तो दूसरा हवाई जहाज़ चला सके। साल में एक बार तो हर हवाई जहाज़ पर आसमानी बिजली ज़रूर गिरती है, लेकिन उन्नीस के बाद से जहाज़ों पर बिजली गिरने से एक भी हादसा नहीं हुआ। हवाई जहाज़ में पीछे की बीचों बीच वाली सीट सबसे ज़्यादा सुरक्षित होती है, यानी प्लेन हादसे के दौरान केवल यही सीट सबसे ज़्यादा सेफ होती है। कुछ हवाई जहाज़ों में सीक्रेट बेडरूम भी होते हैं, जहां प्लेन के कर्मचारी आराम कर सकते हैं। कुछ लोग मानते हैं कि हर हवाई उड़ान के बाद हवाई जहाज़ के टायर बदले जाते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है, क्योंकि हवाई जहाज़ के टायर अड़तीस टन वजन तक सह सकते हैं और 170 मील प्रति घंटा की रफ्तार से ज़मीन पर भी उतर सकते हैं। सैकड़ों उड़ान भरने के बाद अगर टायर खराब होते हैं तभी वो बदले जाते हैं। रात में लैंडिंग के दौरान जहाज़ के अंदर की लाइट डिम कर दी जाती है ताकि प्लेन के उतरने के बाद यात्रियों की आंखों पर जोर ना पड़े। तो प्लेन में दो इंजन होते हैं, लेकिन प्लेन एक इंजन पर भी आराम से चल सकता है। प्लेन के बाथरूम में स्ट्रेस यानी राख भी रखी होती है ताकि अंदर कोई सिगरेट जलाता है तो उसे बुझाई जा सके। प्लेन में स्मोकिंग प्रतिबंधित। चार, हवाई जहाज की खिड़की के शीशों में एक बहुत छोटा छेद होता है। ये छेद प्लेन में प्रेशर को बनाए रखता है। वैसे तो हवाई जहाज बिना पायलट के भी अपने आप उड़ता है, लेकिन यात्रियों की सुरक्षा को ध्यान में रखते हुए कंट्रोल रूम में पायलट का होना अनिवार्य होता है। हर प्लेन में यात्रियों के लिए ऑक्सीजन मास्क होते हैं, लेकिन कोई ये नहीं जानता कि ऑक्सीजन मास्क में केवल 15 मिनट लायक ही ऑक्सीजन होती है। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए। धन्यवाद दोस्तों।